Hello students, welcome to the class. आज हम करेंगे comparative account of dentition in vertebrates. Last class में हमने स्ट्रक्चर ऑफ टीथ किया था, आज हम उनका कंपैरेटिव अकाउंट देखेंगे, राइट। सबसे पहले you know that हम वर्टिब्रेट में साइक्लोस्टोम देखते हैं, ठीक है। साइक्लोस्टोम का मैंने तुम्हें दिखाया ही था लास्ट क्लास में भी, that they do not have true teeth, they have epidermal teeth. वो भी कहाँ प्रेजेंट है? वो भी बक्कल फनल पर और टंग के ऊपर। मैं एक बार आपको फिर से आ, वो उस दिन वाली पिक्चर दिखाती हूँ। ये देखो, ये दिखा था ना, ये देखो बकल फनल है और ये जो है टंग है और यहाँ पर ये देखो टीथ है और यहाँ बकल फनल के इनसाइड भी if you see so many triangular projections are there, ठीक है। So this was about Cyclostomata, correct. Now after cyclostomes comes fishes, right? If you see in general fishes, they have acrodont type of teeth. Acrodont दिखा था ना, टूथ जो है सिंपली जो है जॉ के ऊपर इस तरह से लोकेटेड होता है। This is acrodont type of teeth. Then they are polyphyodont. Poly, polyphyodont का मतलब क्या है कि throughout life they are replaced many a times, और सारे टीथ जो हैं वो एक जैसे हैं, जिनको हम कहते हैं होमोडोंट। तो in general fishes have acrodont, polyphyodont and homodont type of teeth. But if you see कुछ फिशेज ऐसे हैं, जैसे ये देखो ये स्टर्जॉन फिश है, ध्यान से देखो, this is sturgeon, this is pipe fish. इन इनके आप हेड रीजन को ध्यान से नोट करो। And then this is sea horse, also known as hippocampus. ये फिशेज ऐसे हैं which do not have teeth, right? They are, you can say, toothless, right? If you see basically अगर अब हम देखा जाए ये जो फिशेस के हमने टीथ की बात बात करी, इनका फंक्शन, मेन फंक्शन क्या है? Their function is to seize the prey और टू कैप्चर द प्रे, ठीक है। अब क्या है फिर, जैसे मैंने बताया in general they are homodont type of teeth, right.
अब कुछ फिशेज ऐसे हैं जैसे for example if you see this is Heterodontus, ये फिश जो है हिट्रोडोंटस है और इसका ये आप देखो आगे से anterior, anterior most portion, hit as the name indicate, हमने अभी क्या बताया फिशेज में होमोडोंट टाइप ऑफ टीथ होते हैं, बट इसमें हिट्रोडोंटस फिश में हिट्रोडोंट, हिट्रोडोंट का मतलब क्या है, अलग अलग तरह के टीथ है एक ही बक्कल कैविटी में, ठीक है। फिश टीथ जो जनरली क्या होते हैं, इस तरह से कोनिकल प्रोजेक्शंस होती है, ठीक है, या फिर इस तरह से फ्लैटेंड, अगर ऐसे ये तो घिस, इस तरह से you can say flattened, uh, triangles होते हैं, ठीक है। बट कुछ लंग फिशेज में या फिर, uh, जो क्रॉसोप्टेरी प्रिमिटिव फिश है उनमें उनके जो टीथ होते हैं ना, अगर मैं दिखाऊं उस here you will see, ये आपको टीथ दिखाई दे रहे हैं, ये जो primitive type teeth, primitive type of teeth है, इसमें इनेमल जो है एक तरह से इनेमल जो है एक स्ट्रेट कोटिंग ना बना के इस तरह फोल्डेड है। ये देखो इनेमल जो है फोल्ड होके इस तरह का स्ट्रक्चर बना रहे हैं, गायरेशन एंड एलिवेशन शो कर रहा है। इस तरह के टीथ को बोलते हैं लेबिरिंथिन टाइप ऑफ टीथ, यानी कि फिशेज में प्रिमिटिव टाइप ऑफ टीथ भी पाया जाता है, जैसे कि लेटिमेरिया एक फॉस, फॉसिल फिश है, लेटिमेरिया ये एक फॉसिल फिश है, यानी कि अभी भी है, पाई जाती है, बट इसमें प्रिमिटिव कैरेक्टर्स हैं। लेटिमेरिया में लेबिरिंथिन टाइप ऑफ टीथ जो है they are found, right. So कई लंग फिशेज में भी लेबिरिंथिन टाइप ऑफ नो इस लेटिमेरिया में जैसे कुछ लंग फिशेज, जैसे ये देखो कुछ लंग फिशेज में टीथ जो है इस तरह से फ्यूज हो जाते हैं और इस तरह प्लेट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं फूड को क्रश करने के लिए या आ, उसको होल्ड करने के लिए। Can you see this is example of you can say teeth of lung fishes. Okay, now next comes if you see amphibia, third, third phylum if you say after fishes comes amphibia. Amphibia में क्या होता है कि जैसे मैंने पिछली क्लास में बताया था कि एम्फीबिया का जो टैडपोल लार्वा है उसमें जो है एपिडर्मल टीथ है, ठीक है, जो कि ट्रू टीथ नहीं होता है, और ये जो है एल्गी को स्क्रेप करके उसको फीड कर, करता है, ठीक है। यानी कि एम्फीबिया में तुम्हें पता है कि तीन सब क्लासेस होती हैं, एक है एन्यूरा जिसमें कि फ्रॉग और टोड, टोड की बात करते हैं, दूसरा है एग्लोसा जिसमें यानी कि विदाउट टंग होता है, दू, दूसरा है यूरेडल्स यूरोडेल्स में सेलेमेंडर और नेक्टूरस वगैरह आता है, ठीक है। अब क्या है कि अडल्ट एम्फीबिया में, ये टैडपोल तो क्या है उनका लार्वा क्या, उसमें तो ट्रू टीथ नहीं है, कौन सा टीथ है, एपिडर्मल है। बट अडल्ट एम्फीबिया में if you see they have got true teeth, ठीक है। अगर हम इन जनरल dentition, अ, देखें एम्फीबिया की, तो उनकी भी फिशेस की तरह ही है, एक्रोडोंट टाइप ऑफ टीथ है, यानी कि सुपरफिशियल प्लेस्ड टूथ ये है, जॉ इस तरह से मैंने पीछे ड्रॉ भी किया था, और पॉलीफायोडोंट है, यानी कि पूरे, अ, many times the teeth are replaced, और होमोडोंट है, सारे टीथ जो हैं वो एक जैसे हैं एक बकल कैविटी में, ठीक है, similar to that of fish. But कई बार क्या होता है, अ, एम्फीबिया में, जैसे अगर हम एम्फीबिया का लोअर जॉ में अगर ये ड्रॉ करूँ तो मैं, तो एम्फीबिया में क्या होता है कि, अ, जो टीथ हैं they are present on jaw bones, ठीक है, यहाँ ये अगर वो है जॉ बोन्स में प्रेजेंट है। इसके अलावा यहाँ पर जो बोन होता है उसको बोलते हैं वोमर बोन, तो यहाँ पर वोमर, वोमर है, वोमर बोन पर जो टीथ प्रेजेंट है तो उसे हम कहते हैं वोमराइन टीथ। यहाँ भी प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पर जो कि इसको हम बोलते हैं पैलेटाइन बोन, तो here also, uh, you know teeth are present and there is a bone called parasphenoid. यहाँ पर एक पैरासिफेनॉइड बोन होती है, यहाँ पर भी टीथ प्रेजेंट होता है, पैरासिफेनॉइड बोन, ठीक है। So you can see that here the teeth are present on the jaw bones, they are present on the vomerine, they are present on the palatine and they are present on the parasphenoid, right. In general amphibia में क्या होता है कि upper part of tooth is lacking, जैसे यूजुअली हम ऐसे टूथ ऐसे ड्रॉ करते हैं ना, बट एम्फीबिया में क्या होता है कि up-, upper part of tooth is missing like this, ठीक है। और जो है क्या होता है कि केवल जो है जो टूथ का इस तरह से जो रिमेनिंग पोर्शन है, इतना पोर्शन टीथ, टीथ का जो है विजिबल होता है या रह जाता है, इस तरह के टीथ को कहते हैं पेडिसिलेट टाइप ऑफ टीथ। आ गया समझ में? So this is in general, uh, we are talking about amphibians. आगे समझ में? एम्फीबियन में generally pedicellate type, pedicellate, C I L A, pedicellate not ciliate, Pedicellate type of teeth is present, right. और फ्रॉग्स में तो क्या होता है कि टीथ जो है लोअर जॉ में एब्सेंट होते हैं, ओनली अपर जॉ में टीथ प्रेजेंट होते हैं, लोअर जॉ में एब्सेंट होते हैं। बट एक, आ, मतलब you know एक, आ, वो है एक तरह का you can say frog ही है जिस, जिसको हम कहेंगे, उसका नाम ही एम्फीग्नाथोडन। एम्फी का मतलब होता है बोथ, नौ का मतलब होता है जॉ, यानी कि इसमें दोनों जॉज में टीथ प्रेजेंट है, तो इसका नाम है एम्फीग्नाथोडन, जिसमें कि अपर और लोअर जॉ दोनों में टीथ प्रेजेंट होता है। और बूफो और पाइपा में जो है टीथ जो है ऑल टुगेदर एब्सेंट ही होता है, यानी कि इसमें दोनों जॉज में प्रेजेंट होता है। इन जनरल एम्फीबिया में केवल अपर जॉ में प्रेजेंट होता है, फ्रॉग और टोड वगैरह में। बूफो और पाइपा में टीथ अपर और लोअर, अ, दोनों जॉज में ही एब्सेंट होते हैं, right. Now we come to reptiles. ठीक है, रेप्टाइल्स में भी जैसे मैंने बताया, अ, एक्रोडोंट, पॉलीफायोडोंट जैसे फिश और, अ, एम्फीबिया में था, और homodont of don't type of dentition है, ठीक है। बट रेप्टाइल्स में होमोडोंट और पाली, पॉलीफायोडोंट तो कॉमन है, बट एक्रोडोंट की जगह कई बार क्या हो जाता है कि, अ, यानी कि लिजर्ड्स और स्नेक्स इन, इनमें तो एक्रोडोंट हो जाता है, बट क्रोकोडाइल्स में एक्रोडोंट की जगह क्या हो जाती है, थीकोडोंट। थीकोडोंट यानी कि ये अगर टूथ है तो ये डीपली इस तरह से जॉ के अंदर फिटेड होता है, जैसे ये दिखा था ना उसमें इस तरह। तो रेप्टाइल्स में, क्रोकोडाइल्स में, क्रोकोडिलियंस में थीकोडोंट टाइप ऑफ डेंटिशन होती है, apart from polyphyodont and homodont type, ठीक है। रेप्टाइल्स में जनरली जो है जॉ बोन्स में टीथ होते हैं, बट स्नेक्स में, में क्या होता है, ये देखो आप, can you see this is pterygoid bone, ये टेरिगॉइड बोन है, टेरिगॉइड बोन पर टीथ प्रेजेंट है, ठीक है। जॉ पे ना होके, जॉ बोन पे ना होके, जॉ बोन कौन सी होती है, मैक्सिलरी मैंडिबल, तो ज-, जॉ बोन ना होके टेरिगॉइड बोन पर टीथ प्रेजेंट है। यहाँ पर आप देखो ये, ये टीथ दिखाई दे रहा है, ये, ये पैलेटाइन बोन पर टीथ जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। अब Can you see this is ये स्फिनोडॉन uh, में टुआटारा नाम का एक स्फिनोडॉन लिजर्ड है, ठीक है। If you this is the lizard, मैंने सिर्फ तुम्हें फोटो देखा कि ये लिजर्ड कैसे दिखती है। इसका अगर हम टीथ का स्ट्रक्चर देखें ना, ये आप देखो, if you see, can you see two rows of teeth are there, ठीक है। और ये इसमें भी जो है मोनोफायोडोंट है, यानी वंस इन लाइफ टाइम एक ही बार वो तो रिप्लेस नहीं होते, परमानेंट टीथ ही आते हैं। और वोमेराइन टीथ है, इफ यू सी ये जो आगे वाले जो हैं these are vomerine teeth. तो Sphenodon has vomerine and monophyodont. अभी हमने पॉलीफायोडोंट बोला था ना, बट ये एक्सेप्शनल केस है टुएटारा में या स्फिनोडॉन में जिसमें मोनोफायोडोंट टाइप ऑफ टीथ है, ठीक है। नाउ इफ यू सी, तुम्हें पता है कि स्नेक्स में, ठीक है, पॉइजन फैंग्स होती हैं, और if you see poison fangs भी they are nothing but modified maxillary teeth, ठीक है। ये देखो मैक्सिलरी टीथ है, अगर हम इसको और एनलार्ज कर देखें और इस मैक्सिलरी टीथ में आप देखो कि आ, एक तरफ जो है there is a canal and this through this this venom canal is there which is going to the to the tip of the tooth, and if you see it is attached to a poison gland over here, right. So if you see, uh, अगर हम इसका सेक्शन लें, किसका, इस टीथ का सेक्शन लें, यू विल फाइंड कि जो, uh, can you see, if you see this is dentine and this portion, uh, sorry, this portion is enamel, this white colored portion, and these two portions, uh, these are dentine and this is the pulp cavity. किसी भी जनरल टीथ में यही स्ट्रक्चर होता है ना, होता है ना, बट अब आप देखो, बट ये जो shape of the teeth is such that in the centre there is a canal which we call as poison canal. You see, can you see, ये जो वेनम कैनाल है ये कहाँ ट्रैवल करती है, ये पॉइजन कैनाल के थ्रू टूथ के टिप तक ट्रैवल करती है। और जैसे ही कोई प्रे आया, ये मसल्स की वजह से, की हेल्प से इस ग्लैंड को कंप्रेस करती है, और जैसे ही कंप्रेस करेगी एकदम जो पॉइजन जो है वो फ्लो करके वैनम जो है प्रे, प्रे के अंदर इन्फ्लिक्ट कर देती है, ठीक है। सिमिलरली इसी तरह अगर आप देखोगे ये तो यहाँ पे जो, अच्छा ये फैंग्स जो है जैसे कोबरा में तो ये टीथ जो परमानेंटली ऐसे ही रहते हैं, बट वाइपर में ये जो मैक्सिलरी टीथ है वो अंदर की तरफ भी फोल्ड हो जाते हैं when they are not in use. तो जिस तरह से यहाँ पर आप देखो मैक्सिलरी टूथ Teeth they have been modified, right, they are being used to inflict poison. Same way एक और वो है, you can say lizard है जिसका इसका नाम है गिला मॉन्स्टर। अगर हम गिला मॉन्स्टर की DENTITION दिखाएँगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि सिमिलर टाइप ऑफ ग्रूव जो है वो पाया जाता है गिला मॉन्स्टर में on their anterior surface, although I could not make out. ठीक है, इसमें भी समवेयर आई, uh, जो है फ्रंट टीथ में गिला मॉन्स्टर में एंटीरियर सरफेस में पाया जाता है। इसके अलावा रेप्टाइल्स में ही के एम्ब्रियो में, रेप्टाइल्स के ही एम्ब्रियो में इफ, uh, उसके टिप के ऊपर, जो अपर जॉ के टिप के ऊपर there is a tooth which is known as egg tooth, और ये एग टूथ जो है एग की शेल को ओपन के काम आता है। और, अ, इसमें if you see turtles, reptiles में turtles are the individuals which are toothless, they don't have tooth, correct. Now after, uh, you know reptiles comes birds. Birds जैसे मैंने कल भी बताया था, जो मॉडर्न बर्ड्स होती हैं they do not have teeth, they lack teeth because they have horny beaks. ठीक है, so if you see modern birds lack teeth, but जैसे ये है आर्कियोप्टेरिक्स, तुमने ये इसका जो है, अ, ये एक्सटिंक्ट बर्ड है, फॉसिल बर्ड है, इसका बारे में पढ़ा भी होगा। तो दिस इज आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियोप्टेरिक्स में अगर आप देखोगे कि, अ, ये तो और इसका अगर हम एनलार्ज करके दिखाएँगे, आर्कियोप्टेरिक्स बर्ड में जो टीथ थे दे वर थीकोडोंट, यानी कि मॉडर्न बर्ड में टीथ है नहीं, फॉसिल बर्ड्स में इस तरह के thecodont type of teeth were there, यानी कि DENTITION जो है वो मैमल जैसी थी, करेक्ट। Now comes mammal. Mammals में जैसे अभी मैंने बताया कि जो DENTITION है थीकोडोंट टाइप है, यानी कि जो उनकी जो रूट है टीथ की वो डीपली जॉज के अंदर डीपली सीटेड होती है, अ, मैंडिबल्स और, अ, यानी कि जॉ, जॉ बोन्स में नीचे। बट इसके अलावा डाइफायोडोंट यानी कि लाइफ में दो बार टीथ आते हैं, एक बार मिल्क टीथ, एक बार परमानेंट। दूसरा हेट्रोडोंट यानी कि बकल कैविटी में या जॉ बोन के ऊपर अलग-अलग टाइप के टीथ हैं, एक जैसे टीथ नहीं है, ठीक है। बट इसके अलावा अगर हम देखें, जैसे अभी हमने बताया ना कि जो है किस तरह हेट्रोडोंट, बट जैसे अगर आप देखो ये फिश है, टूथ व्हेल है, इसमें आप देखो सारे, अ, जो है, अ, इफ यू सी टीथ एक जैसे हैं, यानी कि मोनोफायोडोंट टाइप ऑफ टीथ हैं।
यानी कि ये मैमेलियन डेंटिशन का रूल फॉलो नहीं करें, these are the exceptional cases. इसके अलावा मार्सुपियल्स जो होते हैं, मार्सुपियल्स में क्या आते हैं, कंगारू या ओपोजम वगैरह आते हैं ना, मार्सुपियल्स में भी if you see they retain their milk teeth except last pre last premolar को छोड़ के ये अपने मिल्क टीथ जो है रखते हैं, ठीक है, और they retain their milk except premolar. This is another exceptional case to the rule of dentition in mammals. ठीक है, ये बताना चाहिए। इसके अपार्ट फ्रॉम दिस, हम लोग अभी मैमल्स का ही कर रहे हैं, कुछ मैमल्स ऐसे भी हैं जैसे एंट ईटर। ये देखो, ये एंट ईटर, आप मैं जो भी आपको दिखा रही हूँ एनिमल्स का, आप जो है एंटीरियर रीजन जरा ध्यान से देखो, ठीक है, ये है एंट ईटर। इसके ये देखो armadillos, can you see, see their head region, see their skin highly thick and highly, highly you know cornified. इनमें क्या होता है कि आर्माडिलोज और एंट ईटर में, इन दोनों में जो टीथ होते हैं they are not the real teeth,
You can say imperfect teeth होते हैं। Why we call them imperfect? Because they do not have root, they do not have their tooth do not have enamel. That is why since they lack both the things, their teeth are known to be imperfect teeth. किस किस के? एंट ईटर के और आर्माडिलोज के, ठीक है। इसके अलावा if you see this is echidna, ये देखो तुमने देखा भी होगा। एकिडना में क्या होता है कि किसी भी स्टेज पर टीथ होते ही नहीं है। देखो, क्योंकि अभी हम जो मैमल्स का जनरल रूल कर रहे थे, जो एक्सेप्शनल केसेस है उनकी बात कर रहे हैं मैमल के डेंटिशन से। एकिडना में टीथ थ्रू आउट लाइफ होते ही नहीं है। इसके अलावा जो वेल बोन है, जस्ट देखो ये वेल बोन वेल है। If you see in this adults do not have teeth, adult में टीथ होते ही नहीं है, ठीक है। Apart from this if you see, ये देखो ये टूथ वेल है, can you see homodont type of dentition, अभी मैंने दिखाया था। ये देखो डॉल्फिन, डॉल्फिन में भी जो डेंटिशन है वो होमोडोंट है, ठीक। नाउ इन जनरल तुमने बताया जो मैमल्स में
चार तरह के हेट्रोडोंट DENTITION बताइए ना। हेट्रोडोंट का मतलब क्या है कि बकल कैविटी में अलग-अलग तरह के टीथ हैं। Will talk about them one by one. ये आप देखो, ये बकल कैविटी है। फ्रंट में क्या है, मैं आई से इंडिकेट करती हूँ, इंसाइजर। अगर हम इंसाइजर का स्ट्रक्चर देखें, ये देखो इंसाइजर में क्या है कि ये जो टीथ है फ्रंट, अ, में प्रेजेंट होते हैं हर एक जॉ में, और ये डीपली एम्बेडेड होते हैं प्री मैक्सिलरी बोन में, ठीक है। ये इस तरह से एम्बेडेड होते हैं। इनकी जो अगर आप देखो कस्प या you can say crown, ये एक सिंगल क्राउन है, इसलिए इनको कहते हैं मोनोकस्पिड। इंसाइजर्स यानी कि मोनोकस्पिड है और सिंगल रूट, एक ही रूट है ना, तो they are single rooted with long curved and sharp, uh, edge. और इन टीथ का फंक्शन क्या है, ये जो है सीज करने के काम आते हैं, कोई भी प्रे को कैप्चर करने के काम आते हैं, कटिंग करने के काम आते हैं। सीज का मतलब कोई प्रे नहीं, कोई हमारा खाना है या कुछ भी है वो, अ, कैप्चर करने के काम आता है, एंड कट करने के और या फिर बाइट करने के काम आते हैं। नेक्स्ट is canine. ये आप दिखाई दे रहे, ये, ये जो कैनाइन है, अगर हम उसको अलग से इंडिविजुअली देखें तो कैनाइन जो है इस तरह का टीथ है। ये भी एक तरह से देखा जाए सिंगल कैनाइन प्रेजेंट होता है हाफ हा, ईच हाफ ऑफ जॉ पे, और जनरली ये देखो इलोंगेटेड है, इस तरह से लंबा सा होता है टीथ ये, ठीक है। और मोनोकस्पिड है, सिंगल क्राउन है ना, तो ये भी मोनोकस्पिड है, ठीक है। और इसमें भी एक सिंगल ही रूट होती है, ठीक है। और क्राउन आप देखो कैसा कोनिकल शेप्ड है, इसका सिंगल क्राउन है बट कोनिकल शेप्ड है। और अगर आप देखोगे तो ये थोड़ा सा कोनिकल होके थोड़ा सा you know sharp भी पॉइंटेड, शार्प और थोड़ा सा पॉइंटेड भी होता है। और इसका मेन फंक्शन क्या होता है, ये, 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 ये ज़्यादातर you know carnivorous animal में वेल डेवलप्ड होता है, क्योंकि ये, अ, इस तरह से पॉइंटेड और, अ, पॉइंटेड होता है, शार्प होता है, इसलिए ये पियर्सिंग के काम आता है, टीयरिंग के काम आता है। पियर्सिंग समझते, समझते हो, अ, छेद करने के काम या पियर्स अंदर तक घुसने के काम आता है। टीयर मीन्स उसको चीरने फाड़ने के काम आता है। For offence and defence, offence का मतलब अटैक करने के काम आता है, और डिफेंस मीन्स अपने बचाव के लिए भी ये टीथ जो है काम आते हैं। कैनाइंस आप देखो, these are the canines, these are incisors, ठीक है। उसके बाद if you see there are two premolars in each half of the jaw and three molars, ठीक है। इन, अब आप देखो इनको चीक टीथ भी बोलते हैं, क्योंकि देखो चीक के पास चीक, चीक को हटा के देखने पड़ते हैं ना, क्योंकि ये that, that means चीक, चीक के अंदर लोकेटेड है, तो इसीलिए प्री मोलर और मोलर को अगर हम कहें तो हम इनको चीक टीथ भी बोलते हैं, दोनों को कलेक्टिवली बोलते हैं। अब आप देखो ये देखो प्री मोलर में यूजुअली देखा जाए तो क्या है, दो रूट है और दो ही कस्पिड है, तो हम इसको कहेंगे बाइकस्पिड है, ठीक है। टू कस्प्स है ना, दो इस तरह से उभार है, इसलिए इनको कस्प बोलते हैं, दो क्राउन है। इसी तरह मोलर्स में आप देखो there are three roots present, ठीक है, और यहाँ पे क्राउन भी आप देखो कितने, तीन क्राउन है। और if you see pre molars, molars जो है, they you can say milk teeth का ये केवल वो सेट है जो कि रिप्लेस नहीं होता है, बाकी सारे टीथ जो हैं दोबारा रिप्लेस होते हैं, they are shed off along with the milk teeth. Molar teeth जो है मिल्क टीथ का वो हिस्सा है जो कि रिप्लेस नहीं होता, यानी कि ये लाइफ में एक बार ही आता है, ठीक है। अब हम मॉडिफिकेशन ऑफ चीक टीथ करते हैं। मॉडिफिकेशन ऑफ चीक टीथ, ये देखो ये है ट्राइकॉन्डोंट। ट्राइकॉन्डोंट यानी कि इसका मतलब क्या है, तीन कोन्स है, कैन you see, और तीनों कोन्स जो है कि इस तरह लीनियर वे में, लीनियर यानी कि एक दूसरे के आगे पीछे हैं, लीनियरली अरेंज्ड हैं, इस तरह के टीथ को कहते हैं ट्राइकॉन्डोंट, ठीक है, जो कि ये फॉसिल मैमल्स में मिल, आ, मिलते थे। अगला है आप देखो ट्राई ट्यूबरकुलेट टाइप ऑफ टीथ। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर भी तीन कोन तो है पर तीनों कोन जो है if you see they are arranged in you know triangular way, triangle की, की तरह एक आगे पीछे इस तरह एक ट्रायंगल ही बना रहे तीनों कोन्स, इस तरह की, इसलिए इसको कहते हैं ट्राई ट्यूबरकल, यानी कि तीन ट्यूबरकल दिखाई दे रहे हैं ना, यहाँ पर तो लीनियर में थे, एक के बाद एक के बाद एक ऐसे थे, पर ये जो है ट्यूबरकल ट्राई ट्यूबरकुलेट फॉर्म में से इनको tri tuberculate type of teeth बोलते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट कम्स ब्यूनोडोंट, ठीक है। ब्यूनोडोंट में क्या होता है, यहाँ पर आप देखो क्राउन जो है वो बहुत ही लो है, लो लाइंग है, स्मॉल है, ब्लंट है, राउंडेड है, ताकि it can easily handle soft food. तो इस तरह के जो यू कैन से ब्यूनोडोंट जो है man, donkey, pig etcetera in animals में जो है uh, इस तरह के टीथ पाए जाते हैं। Next if you see, can you see lophodont type of teeth. Lophodont type of teeth में क्या होता है कि अब आप अब आप देखो ये, ये दिखाई दे रहा है इस तरह से बहुत सारे उभार है, या सामने से देखेंगे तो रिजेस, ये देखो आप, can you see there are several transverse ridges.
इसका बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है एलिफेंट। एलिफेंट में जो इस तरह मैं आपको ये देखो आप एलिफेंट का अगर हम उसके टीथ देखें, can you see these teeth, right, transverse ridges वाले टीथ। तो इस तरह के टीथ को हम क्या बोलते हैं, lophodont type of teeth, correct. After lophodont if you see comes secodont type of teeth, ये इनको शियरिंग टीथ भी बोलते हैं। सीकोडोंट में क्या होता है कि अब आप देखो मोलर्स, यूजुअली मोलर्स और प्री मोलर्स के ऊपर जो कस्प होते हैं वो थोड़े से मतलब ब्लंट होते हैं, पर यहाँ पर आप देखो कि सीकोडोंट में जो है जो, अ, कट एजेस जो है वो कटिंग एजेस की तरह डेवलप, अ, कर रखे, जो क्राउन है they have sharp cutting edges, ठीक है। और उनका काम जो एक तरह से सीजर की तरह होता है फ्लैश वगैरह को काटने के लिए। तो इस, इस तरह के टीथ जो है वो किस, किसमें पाए जाते हैं, कार्निवोर्स में। एक तरह से ये कार्निवोर्स में इन टीथ की मॉडिफिकेशन है, secodont type of teeth. Next comes if you see selin, selenodont type of teeth. Selenodont, selenodont में क्या होता है कि जो कस्प्स होते हैं ना, आ, वो जो है इस तरह से you can say crescent shape, crescent shape इसको बोलते हैं ना, राइट। तो जो, जो, अ, कस्प होता है यानी कि जो क्राउन होता है वो क्रिसेंट शेप में फोल्ड हो रखा होता है। जो इनेमल जो है वो इस, इस तरह से फोल्ड हो रखा था ताकि वो जो सॉफ्ट एरिया है डेंटिन का वो एनक्लोज कर सके। देखो यानी कि सो-, अ, सेलिनोडोंट में एक टाइप है, if you see this is brachy, brachy, brachyodont type of selenodont teeth. आगे समझ में एक बार फिर से, सेलिनोडोंट वो टाइप ऑफ टीथ है जिसमें इनेमल जो है इस तरह से क्रिसेंट शेप्ड होता है, राइट। इसमें अगर इस तरह के सेलिनोडोंट में अगर जो है, अ, जो टीथ है वो स्टाउट बट लो, इस तरह से लो क्राउन होता है, ठीक है, और शॉर्ट रूट्स होती हैं, उसे कहते हैं ब्रैकियोडोंट, ठीक है। On the other hand selenodont का दूसरा टाइप है, इसको कहते हैं हिप्सोडोंट। और हिप्सोडोंट में क्या होता है कि जो क्राउन आप देखो वो इतना, वहाँ पे देखो शॉर्ट क्राउन था, यहाँ पे जो लॉन्ग क्राउन है, ठीक है, और रूट्स जो है वो शॉर्ट है। हॉर्स और कैटल में इस तरह के जो है हिप्सोडोंट टाइप ऑफ टीथ जो है वो पाए जाते हैं, और ब्रैकियोडोंट टाइप ऑफ टीथ जो है स्क्विरल वगैरह में पाए जाते हैं।
ठीक है, नाउ एक ये आपके पास भी जो मैंने तुम्हें नोट दिया उसमें भी dental formula of some mammals. ये मैन का तो पता ही है 32, डॉग में इसी तरह 42 है। रैट में आप देखो कैनाइंस और प्रीमोलर्स एब्सेंट होते हैं, सामने इंसाइजर्स होते हैं और लास्ट में केवल मोलर्स होते हैं, तीन तीन, ठीक है, यानी कि 6 और 6 12 मोलर्स होते हैं और 4 जो है वो इंसाइजर्स होते हैं। एलिफेंट में आप देखो अपर जो है, जो टस्क है वो इसकी बनी होती है इंसाइजर्स की, कैनाइन और, अ, प्रीमोलर एब्सेंट होते हैं। लोअर जॉ में तो तीनों ही इंसाइजर्स, कैनाइंस और प्रीमोलर तीनों ही एब्सेंट होते हैं, केवल लास्ट में 3 मोलर होते हैं। ठीक, इसी तरह स्क्विरल्स में है, तुम लोग देख लेना, मैंने तुम्हें नोट्स में देखा है, रैबिट है, कंगारू है, हॉर्स एंड पिग है, उनमें इस तरह से this, this are the various I would say dental formula of some eminent mammals, common mammals. ठीक है, after that we come to modification of teeth on the basis of diet, यानी कि एनिमल्स की डाइट के बेसिस पे how the various type of teeth they have been modified, क्योंकि because हमने तो मैमल का जनरल किया ना। सबसे पहले हम देखते हैं एक्वेटिक मैमल्स। एक्वेटिक मैमल्स में जैसे बेलिन व्हेल है, इफ यू सी दिस, uh, uh, ये है, just a minute, this is baleen whale. इसको बेलिन व्हेल क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें जो है टीथ तो एब्सेंट होते हैं, but can you see these ridges, ठीक है, ये इसकी पैलेट से इस तरह के जो रिजेस जो है वो हैंग कर रहे हैं, या एक तरह से ये प्लेट्स हैंग कर रही हैं, और इसका, इनका फंक्शन क्या है? टू ट्रैप द प्लैंकटॉन्स। आगे समझ में, यानी कि इसमें टीथ तो एब्सेंट होते हैं बेलिन व्हेल में, ठीक है, पैलेट से certain, if you see certain plates are hanging, जिनको कहते हैं baleen plates, palate, palate bone से बेलिन प्लेट्स हैंग कर रही हैं, और ये बेलिन प्लेट्स क्या करती हैं, प्लैंकटॉन्स को ट्रैप करती हैं, और जो कि उनका फूड होता है। ठीक है, next this was about, uh, aquatic animals. Aquatic animals में ये मॉडिफिकेशन है। ठीक है, नेक्स्ट इफ यू सी, इसी तरह डॉल्फिन में आप देखो, डॉल्फिन में भी बड़े यूनिफॉर्मली प्लेस्ड टीथ होते हैं, ताकि जो है फिशेस वगैरह है वो एस्केप ना कर सके। दिस इज डॉल्फिन। ठीक है, now we come to, uh, this was about, uh, you know aquatic mammals. Second modification if you see, we come to carnivorous mammal.
कार्निवोरस मैमल्स में क्या होता है कि जो कैनाइंस होते हैं वो बहुत ही वेल डेवलप्ड होते हैं, ठीक है। और वो कैनाइंस का काम क्या है, if you see canines are well developed, उनका फंक्शन क्या है, वियरिंग, टेयरिंग, चीरना फाड़ना, राइट। तो उसमें क्या होता है कि जो अपर जॉ में कैनाइंस के अंदर क्या होता है, I'll write down with some dark. Canines में क्या होता है कि अपर जॉ में लास्ट प्री, प्री मोलर और लोअर जॉ में, ध्यान से ध्यान रखना, अपर जॉ में लास्ट प्री मोलर और लोअर जॉ में फर्स्ट मोलर, ये जो टीथ हैं they are you know modified into something like canine, canine like teeth में मॉडिफाइड होते हैं। ये आप देखो, ये देखो कैट, डॉग और बियर में ये अपर प्री मोलर, ये लोअर मोलर, ये upper pre molar, lower molar, upper pre molar, lower molar. इसमें आप देखो ये जो टीथ है यूजुअली ये एंड जो है ब्लंट होते हैं नॉर्मल मैमल में, बट कार्निवोरस मैमल में ये जो है कैनाइन की तरह एक तरह से जो है they act as canine. Here molar and pre molar are acting as canine, इसलिए इन टीथ को कार्नेशियल टीथ भी, ये देखो कार्नेशियल टीथ भी कहा जाता है, जो कि वियरिंग एंड टीयरिंग के काम आते हैं। इसी तरह आप देखो ये है वॉलरस, ठीक है। वॉलरस में अगर आप देखो, can you see these two sharp teeth, ये अपर कैनाइंस है और ये इस तरह से डाउनवर्डली डायरेक्टेड है ताकि जो है ये मोलस्क वगैरह को डिग कर सके। ये जो है ये वाले टीथ, ये दोनों टीथ जो है वो ये वॉलरस जो है ये एक कार्निवोरस मैमल है, ठीक है। Now after carnivorous mammal if you see next comes the third type of modification, that is herbivorous mammals, ठीक है। अब हर्बीवोरस मैमल में अब देखो वेयर एंड टीयरिंग के लिए तो कैनाइन काम आते हैं। हर्बीवोरस मैमल्स में क्या होते हैं, depending on the type of food they feed on, जैसे रोडेंट्स है, ये आप देखो रैट है, रोडेंट्स में रैट और स्क्विरल्स आते हैं। ये रैट का आपको दिखाई दे रहा है अपर दो कैनाइन और ये लोअर दो, अ, अपर दो इंसाइजर्स, ये लोअर दो इंसाइजर्स, ठीक है। इसमें आप देखो ये जो रैट है या रैबिट है, रैट हुआ, स्क्विरल गिलहरी या रैबिट, इन तीनों के जो टीथ हैं वो इस तरह के gnawing, gnawing type of teeth हैं। ये यानी कि ये टीथ ये आपस में एक दूसरे को रगड़ते हैं, कुतरना जिसको कहते हैं, ग्नोइंग मतलब कुतरना। अब आप देखो कि अगर मैं आपको साइड से दिखाऊं, ये आप देखो, can you see just, ये देखो, कैन you see, ये अपर इंसाइजर्स हैं और ये लोअर इंसाइजर्स हैं, ठीक है। अब आप देखो कि किस तरह की दोनों एजेस के, दोनों अपर और लोअर जॉज के इंसाइजर्स के जो एजेस हैं वो कितने पॉइंटेड है और ये एक दूसरे को घिसाते रहते हैं। इसीलिए इनेमल भी जो है केवल आउटर एज की तरफ होता है, अंदर की तरफ नहीं होता। और इस तरह से ये दोनों टीथ आपस में एक दूसरे को ग्रो नहीं करने देते। अगर ये आपस में इस तरह घिसाएँगे नहीं ना, ग्नो नहीं करेंगे, तो ये टीथ एक दूसरे को लॉक भी कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अदरवाइज ये टीथ, इनकी ये स्पेशलिटी है इन इंसाइजर्स की, ये कंटिन्यूसली ग्रो करते हैं, इसीलिए इनको ग्नो करके एक दूसरे को घिसा के इनको इनके लिमिट में रखना होता है, ठीक है। इसी तरह अब आप देखो ये एलिफेंट का जो इन, इसको क्या बोलते हैं, टस्क बोलते हैं ना इस टीथ को, जो हाथी का दांत होता है। इसमें भी आप देखो ये एक तरह से इन अपर, अपर लोअर इंसाइजर तो एब्सेंट होता है, अपर इंसाइजर जो है ये मॉडिफाइड है, ये मॉडिफाई करता है टस्क के रूप में। और इफ़ यू सी, मतलब ये आप देखो इवन इसकी रूट तक, ये पल्प कैविटी तक, ये जो विजिबल पार्ट है वो इसी पार्ट में इंक्लूड हो जाती है, ठीक है। और हर्बीवोरस एनिमल्स में जो कैनाइन टीथ होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, they are not present in herbivorous, ठीक है। और इफ यू सी शीप और गोट, ये जो, जो ग्रेजिंग एनिमल्स होते हैं ना, उनमें आप देखोगे कि if you see upper jaw, ये देखो ये काउ का अपर जो है, यहाँ पर इवन दिस इंसाइजर्स जो फ्रंट टीथ होते हैं अपर जॉ में, they are you know absent in, ठीक है, they are absent in cattles और ग्रेजिंग एनिमल्स, ठीक है। हर्बीवोरस मैमल्स में कैनाइंस एब्सेंट होते हैं। और अगर आप ये देखो, आप एक मैंने स्कल दिखाई है, आगे हॉर्नी पैड है, अभी दिखा था ना, यहाँ पे एब्सेंट होते हैं इंसाइजर्स, ठीक है। और कैनाइंस जो है, अगर आप देखोगे कैनाइंस की जगह, कैनाइंस ये देखो कैनाइंस की जगह होती है, बट यहाँ पे कैनाइंस प्रेजेंट नहीं है, तो इस गैप को कहते हैं डायस्टीमा। कैन यू सी, देखो, ठीक है। हर्बीवोरस एनिमल में कैनाइंस एब्सेंट होते हैं और उनकी जगह एक गैप हो जाता है जिसको कहते हैं डायस्टीमा, ठीक है। Now next if you see is omnivorous animal, जैसे कि मैन है, ये ऑमनीवोरस मैमल्स में क्या होता है, इफ यू सी कि जैसे मैन है, मंकी है, यहाँ पे जो अभी मैंने दिखाया था, दिखाया था ना ब्यूनोडोंट टाइप ऑफ टीथ होते हैं मैन के अंदर। मैं आपको फिर से दिखाती हूँ ब्यूनोडोंट, ये देखो मैन मैन के अंदर ब्यूनोडोंट होता है, यहाँ पे जो इस जो क्राउन भी होता है वो भी बड़ा लो राउंडेड होता है। They are not sharp and they are they enables chewing of soft food. ठीक है, next if you see after this omnivorous में, next comes insectivorous mammals. Insectivorous mammals means जो मैमल्स इंसेक्ट पर फीड करते हैं, ठीक है, इनमें इनका इनका main function of food is insects. तो इनमें क्या होता है कि अपर और लोअर इंसाइजर्स, अपर और लोअर इंसाइजर्स जो हैं वो मॉडिफाइड होते हैं टू कैप्चर इंसेक्ट्स और एंट। जैसे एंट ईटर है, दिखा था ना, या एकिडना है, ठीक है, ये जो है इनमें जो है incisors they are modified in such way that you know, मैंने अभी कहीं थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि जो एंट ईटर है एक यू नो फ्यू थाउजेंड्स और अराउंड थर्टी फाइव हंड्रेड एंट्स एक आवर में या कितने आवर में सक कर लेता है with the help of its mouth part. So this way, और in full day I don't remember, few thousands of ant it can take in I think in one day because of the modification of mouth parts in such a way. तो ये इस तरह इंसेक्टिवोर्स में इंसाइजर्स जो है मॉडिफाइड होते हैं to capture the insect. Okay, this is all for today's class. ठीक है, इसके साथ ही बक्कल कैविटी के सभी, अ, जो है कंपोनेंट्स है, बक्कल कैविटी के कंपोनेंट क्या कहते हैं, पैलेटाइन था वो हमने कर लिया, टंग था वो हमने कर लिया, और टीथ था वो हमने कर लिया, और कुछ तो रह तो नहीं गया। आई थिंक, अ, यही तीनों पार्ट्स थे बक्कल कैविटी में। ये हमने जो है, अ, लेट मी चेक अप, हाँ टंग था, टीथ था, ग्लैंड्स, अ, अ, हमने किया नहीं, यानी टंग, टीथ, पैलेट, ये तीनों पार्ट हमने कर लिए। These were the components which we were suppose to do in buccal cavity, correct. This is all.